अलो वालेकुम सलाम कौन साथ कहां से नारवाल जी फरमाई क्या पूछना चाहते हैं अपने प्रोग्राम मेरा देख लिया मसूर की कास्ट का अभी अभी देख हैं जी नहीं मेरी जान वो तो दस्तियाब हो गया आपने लगता है कि पूरा प्रोग्राम नहीं देखा और उसमें बिलकुल आपको समझी नहीं आई कि क्या कौन सी तारीख मैंने बताई भी है तो दुबारा नहीं है आपने देखा चाले मकसद मेरा पता क्या होता है मेरी यह सुने ना मेरा मकसद होता है कि आप लोगों को जो भी टिकनोलोजी दूँ और उस पे आप देखें अमल करें और देखें कि बला मैंने क्या और मसूर का मेरी जान मैंने आपका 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 बारानी लगा है नारवाल है तो नारवाल मेरी जान आपने आज हो गई है 19 स्तंबर 19 स्तंबर बारानी इलाकों में 19 25 स्तंबर से लेके आपने 15 अक्तूबर तक मैंने कहा था कि आप इसकी करनी है आपने सौइंग वाई आपको पता चल गया यह स्चीज का और वराइटी जो है वो मुख्तलिफ है एक चकवाल मसूर है इसी तरह पंजाब मसूर वो जो है 2009 है इसी तरह एक मरकज 2009 है इसी तरह नयाब मसूर 2006 है इसी तरह नयाब मसूर जो है 2002 है कई एक वराइटीज है मेरी जान मैंने आपको बताई भी है आपके लिए जो भी मिल जाए आप चकवाल मसूर को ट्राइ कर लेंपंजाब मसूर को 2009 को ट्राइ कर लेंग्याब मसूर को ट्राइ कर लेंग्याब दोजार चे को दोजार दो मिले जो भी आपको मिल जाए सीड वह आप ट्राई करें इंशाला तल्हा बेहतरीन रिजल्ट होंगे ठीक है मेरी जान मेरी जान मैं बता रहा हूं आप उसका बीज आपने दुबारा से अगर आप मेरे वह प्रोग्राम में जाएंगे तो मैंने आपको शरा बीज बताया हूँ बताना एक होता है मोटा दाना एक होती यह बारीटी बारीग कार वाली यह होती है ना आर्म लिए 8 से लेके 12 किलोग्राम बीज इसका दरकार होता है फी एकर ठीक है और मोटे दाने वाली दस से लेके बारा किलोग्राम और दर्मियाने और बारीक वाली आठ से लेके दस किलोग्राम तक होती है ठीक है और कोई मसला अच्छा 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 वो मेरे उसाथ थे डाक्टर दौसा अच्छा बांजिया माशालों उनके बेटे जो हैं उनकी वह एफेट में उनके पैस्टिसाइड्स हाँ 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 ठीक है अच्छा वो मेरे बहुत प्यारे दोस्त मेरे कुलीग भी रहे हैं लेकर नहीं है कि पहले मेरे सबसे पहले मेरे उस्ताद थे हाटी कल्चर थे कोई भी मसला हो यू आर मुस्त वैल कम ठीक है ओक कि अल्हाफिश द्याओं में याद रखे अल्हाफि़ वे बांच अच्छा अस प्रोग्रेम का इखताम गुरान करीम पारा नमबर एकीस सूरा नमबर तीस आएत नमबर बाइस अल्लाह अबुलिजद का फरमान है आस्मानों और जमीन का पैदा करना और तुम्हारी बोलियों और रंगतों का मुख्तलिफ होना अल्लाह ताला की निशानियों में से है सदक अल्लाह अल्जीम दौाओं में याद रखें फिमान लह पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बंग्लादेश से कॉल्स जम्मा के सिवा रोजाना सुबह ग्यारा से दुपहर एक बजे तक ली जाएंगी और यॉरप और बेरूने मुमालिक से कॉल्स शाम चार बजे से पांच बजे तक ली जाएंगी इन उकात पर 0333-5121-879 पर डौक्टर अश्रफ साहिबजादा से राप्ता करें शुक्या